मैं हूँ नफीसा खान स्वागत करती हूँ आपका जीवन कोश में दोस्तो एश्वर्या राय बच्चन की खूपसूरती के चर्चे पूरी दुनिया में मश्वूर हैं बड़ती उम्र के साथ ही साथ एश्वर्या और भी जादा गौर्जियस होती चली जा रही है लोग सोचते हैं कि आखर एश्वर्या खुद को फिट रखने के लिए क्या खाती है क्या करती है जो वो इस सुम्र में भी इतनी फिट है तो आपके इनी सवालों का आज हम जवाब देंगे आज के इस खास वीडियो में और आपको बताएंगे एश्वर्या राय का टाइट प्लान क्या है उनका फिटनेस मंद्रा क्या है सबसे पहले बात करेंगे एश्वर्या राय बच्चन के फिटनेस रूटीन की एश्वर्या सुबह सुबह अपने दिन की शुरवात फिट रहने के लिए ब्रिस्क मॉनिंग वॉक से करती है इसके बाद करीब एक घंटा एश्वर्या पावर योगा करती है जो की उनको flexibility देने के साथ ही साथ strength भी देता है योगा के अलावा एश्वर्या घर पर ही cardio exercise करती है इससे उनकी बॉडी flexible होती है और tone होती है एश्वर्या जिम जाना बहुत ज्यादा पसंद नहीं करती, वो सिर्फ हफते में चार दिन ही जिम जाती है उनका मानना है कि मैं सिर्फ फिट और हल्दी रहने के लिए ही वर्काउट करती हूँ बहुत ज्यादा hard workout की मुझे जरूरत नहीं है क्योंकि मैं बहुत ज्यादा lean और tone नहीं होना जाती बात करें अगर एश्वर्या राय बच्चन की डाइट प्लान की तो एश्वर्या सुभा 6-7 बजे के बीच उटती है और इसके बाद अपने दिन की शुरुवात करती है दो ग्लास गुन-गुने पानी के साथ इसमें वो टालती है एक चमर शहद और आधा निम्बू एश्वर्या का मानना है कि दिन भर में हर किसी को एक चमर शहद किसी ना किसी बहाने जरूर लेना चाहिए इसके बाद अश्वर्या लेती है ग्रीन टी और इसके बाद अश्वर्या करती है योगासन या फर वर्काउट और वर्काउट से फारिक होने के बाद अश्वर्या करती है अपना नाश्ता नाश्ते में वो कोशिश करती हैं कि ऐसी चीज ले जो उने दिन भर के लिए एनरजी दे सके और ज्यादा तर एश्वर्य अपने नाश्ते में ब्राउन ब्रेट टोस्ट या फिर ओट मील खाना पसंद करती हैं साथी साथ एश्वर्य अपना नाश्ता कभी भी स्किप नहीं करती सुबह ग्यारा बजे एश्वर्य राय एक लास जूस या कुछ फ्रूट सालट लेना पसंद करती हैं बात करें अगर उनके लंच की तो लंच में वो लेती हैं एक कटोरी ताल, एक रोटी ये रोटी बाज़रे या जुआर की होती है और इसके साथ ही वो लेती हैं एक बाउल भर कर उबली होई सबजियां शाम तीन से चार बज़े एश्वर्य एक बाब भर से ग्रीन टी लेती हैं और छोटी मोटी भूक लगने पर वो कुछ हेल्दी मनचीज खाना पसंद करती हैं इसके बाद बारी आती है रात के डिनर की तो वो डेली वेज़ेटेबल सूप जरूर लेती हैं इसके अलावा वो बॉयल वेज़ेटेबल भी खाना पसंद करती हैं कभी कभी वो ग्रीन लीव वेज़ेटेबल सालड खाती हैं और इसके साथ ही उन्हें रात के खाने में ब्रा पर राय बचन का एश्वर्या हमेशा जंक फूड फूड फ्राइट फूड पैकेज़ फूड टी कॉफी स्वीट इन सब चीजों से दूर रहती हैं वो पूरी कोशश करती हैं कि वो जो भी खाएं वो हल्दी खाएं ताकि उनकी बॉड़ी भी हल्दी बनी रहे इसके अलावा एश्वर्या अपने खाने से शूगर को दूर रखती हैं और चीनी के बजाए गुड या शहद लेना पसंद करती हैं चीट डे मील की बात की जाए तो एश्वर्या का चीट डे मील बहुत कम होता है पर वो कभी कभी इच्छा होने पर मन चाहा कुछ भी खाना पसंद करती ह इसके अलावा एश्वर्या अल्कोहल और स्मोकिंग से दूर रहती हैं एश्वर्या कहती हैं कि हर दो गंटे पर अपना मेटबॉलिजम दुरुस्त रखने के लिए हमें कुछ ना कुछ जरूर खाना चाहिए इसमें फल हो सकता है, वेजिटेबल सालेट हो सकता है इन सभी चीज़ों के साथ ही एश्वर्या ज्यादा पानी पीने को भी काफी तवज्जो देती है उनका मानना है कि आप जितना ज्यादा पानी पीएंगे बॉड़ी उतनी ही हाइडरेटेड रहेगी और आपका शरीर अंदर से डिटॉक्स हो सकेगा तो कुछ इस तरह का डाइट प्लान है वर्क आउट रूटीन है फिटनिस बंतरा है एश्वर्या राय बच्चन का उमीद करते हैं उनके बारे में दी गई ये खास जानकारी आपको पसंद आएगी आपके काम आएगी तो अगर ये जानकारी पसंद आई हो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें जीवन कोश को और देखते रहें जीवन कोश